केंद्र में लगाता तीसरी बार मुधी सरकार बनने और विदिशा सीट से भाजपा के नव नर्वाचेत सांसर ज्रवराद सिंग चौहान को केंद्री मंत्री बनाए जाने बाजपा कारेकरता खुशिया मनाते हुए जम करनाचे और खूब आतिश बाजी चलाई और अस मौके पर विदिशा विधायत मुकेश टंडन ने ये कहा है कि श्रवराज जी के मंत्री बनने पर सारे प्रदेश में खुशिया मनाई जा रही है मध्यप्रदेश के धार महु से सांसत सावित्री ठाकूर को केंद्री राज्य मंत्री बनाया गया है और उससे धार के लोगों में खुशी है जले के सभी 37 मंदलों में नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रदान मंत्री बनने पर और सावित्री ठाकूर के मंत्री बनने पर आतिश बाजी कर मिठाई भी बाटी गई आजादी के बाद धार लोकसभा का चिना हुवा सांसत कभी केंदर में मंत्री नहीं बना था, पहली बार सांसत सावित्री ठाकूर का नाम मोदी मंत्री मंजल में शामिल हुआ है। संसत बनी थी उसके बाद 2019 में हुए चिनाव में पार्टी ने उन्हें टिकेट नहीं दिया था लेगिन 2024 में पार्टी ने उन्हें फिर टिकेट दिया और ये चिनाव उन्होंने रिकॉर्ड सवा दो लाख वोटों से जीता उन्होंने कॉंग्रस के प्रत्याश्री राधेश् हराया है धारजले को पहली बार केंद्री मंत्री मंजल में स्थान मिला है आपकोर चाहत्यज़गर से तली के राश्रुपती द धान अधागरे आपकोपर चाहत्यज़गर से तली के राश्रुपती भवन में। प्रादी मुर्मूने नरेंद्र मोधी जी सहेता केंusa बारुत इस बादे मीनमति anál में। नव निर्वाचित सांसादा तोखन साहू ने भी केंद्रिय राज्या मंत्री के रूप में पद एवम गुपनीता की शपत ग्रहन की और जिस पर प्रदेश के मुख्य मंत्री विश्नुदेव साय ने खुशी व्यक्त की शपत ग्रहन कारिकरम के बाद पीम साय ने मीडिया से चर्चा करते हुए ये कहा कि नव गठिता एंडिये सरकार में चत्तीस गड़ की विलासपूर लोकसबा सीट से सांसादा तोखन साहू को मंत्री मंदल में स्थान मिला है ये चत्तीस गड़ राज्य के लिए गौरव शाल करेंगे देश प्रदेश को विकास की नहीं उचाईयों तक ले जाएंगे दली में आयोजित शपत ग्रहन समारो के कारिकरम में मुक्य मंत्री विश्णुदेव साय मंत्री गड़ नर्वाचित संसद एवं विधाय गड़ मौजूद रहे 36 गड़ विधानसबा अदेक्ष डॉक्टर रमन सिंग अपने नर्वाचन शेतर राचनात गाओं विधानसबा पहुंचे और उन्होंने अपने निवास कारयालाय में भारतिय जुनता पार्टी के कार्यकरताओं से भेट करते हुए चर्चा की वहीं आम जनों से मुलाकात क कर उनकी समस्याएं सुनी और समस्याओं के निदान के लिए संबंदतों को नरतेशुत किया इस दौरान केंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार की शपत क्रहन को लेकार वधानसबा अध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंग ने प्रदान मंत्री मोधी और उनके मंत्री मंजल को अपनी बदाई और शुबकामनाय देते हुए ये कहा कि एंडिय सरकार के मंत्री मंजल में 36 गड़ को भी प्रतिन दित्व मिला है वहीं लोकसबाद चनाप के दौरान राजनात गाओं से वुपेश बगेल को मिली बड़ी शिकस्त के मामले में डॉक्टर रमन सिंग ने ये कहा कि राचनात गाओं की जनता ने हिसाब किताब बराबर किया जितनी उपेख्षा और अशोशन वुपेश बगेल ने राचनात गाओं का किया था उसका बदला यहां की जनता ने खामोशी से लिया शक्तिस गड़ प्रदेश में नकसल मामले पर हो रही कारवाई को लेकर डॉक्टर रमन सिंग ने ये भी कहा कि आने वाले दो तीन सालों में शक्तिस गड़ शांती और विकास की दिशा में तेजी से आगे बढ़ेगा एवर फेस्बुक एवर वाट्सप के माध्यम से हिंदु धर्म के खिलाव घ्रणा फैलाने धार्मिक भाबनाओं को छेश महचवाने एवर सनातन संस्क्रती एवर हिंदु धर्म के खिलाव शड़ंत रचकार अभद्र शब्दों के साथ मैसेज प्रसारतकार हिंदु वालों के खिलाव हिंदु संगचनों ने रायपूर ग्रामीड वधानसबा के उरला थाना बिरगाओं के थाना प्रभारी को ग्यापन सौपा और एफ यार कर कड़ी कारवाई करने के लिए बाट की उचित कारवाई नहीं होने पर उग्रांदोलन की भी चेतावनी दी गई तीरत साहू ने ये बताया कि जब से लोकसभा चनाब 2024 का परिणाम आया है तब से कुछ हिंदु धर्म विरोधी भाचपा रसे से जुड़े लोग लगातार सनातन संस्कृती एवं हिंदु धर्म से जुड़े लोगों के खिलाप अबादर शब्दों के साथ काली का लौच करते हुए Facebook WhatsApp के मात्यम से अनिकुम Message प्रसारत कर रहे हैं जिससे आहत होकर राइपुर ग्रामीड वदान सभा के समस्त हिंदु धर्म लंबी उर्ला थाना पहुंचे ऐसे लोगों के खिलाफ कड़ी कारवाई करवाने अब हम शांती कायम करने के लिए ग्यापंच सौपा औ प्रफाया दर्च करने की मांग की गई और धर्ना प्रदर्चन शुरू करती है भूखर्थाल और धर्ने पर जय जाड़ेश्वर परिवहन संग के पदाधिकारी सदस्य और स्थानिये नागरेक बैठे हुए हैं नगरनार एनमजीसी स्पात सयंत्र में भूप्रभावित और स्थानिये लोगों के हित्मिक कार्या करने के लिए स्थानिये समिती जय जाड़ेश्वर परिवहन सकारी समिती मर्यादत्ता नगरनार के बैनर तले जन हितैशे विविन नमद्दू को लेकर प्रयास करते हुए आ रही है लेकिन 22 वर्ष बीतने के बाद भी स्थानिये लोगों को स्पात सयंत्र से किसी प्रकार क कोई लाब नहीं मिल पाने और बीते 22 वर्षों में ग्राम सभा की शर्थों का पालन नहीं करने पर इस्थानिये समिती के नेतरत में क्रमिक भूड खड़ताल और धरना प्रदर्शन जारी है तो वहीं धमतरी शहर के सिटी कोत वाली से महज़द 200 किलो मीटर दूर इतवारी बाजार में उस वक्त हरकम्प मच गया जब भीड के बीच बीच चाकू चल गया चाकू चलने से अफरा तफरी मच गई बताया जा रहा है कि दो अग्यात युवक का इतवारी बाजार में चाकू लेकर पहुँचे और व्यापारियों के पास जाकर चाकू दिखा का रुपई की दिमांड कर रहे थे तबि कुछ व्यापारियों ने पैसा देने से मना किया तो अग्यात लोगों ने व्यापारियों पर चाकू से हमला कर दिया बताय जा रहा है कि चाकू के हमले से करीब दो युवक गंबी रूप से घायल है और एक को छोटा चोट आई है वहीं वार करने वाले अग्यात युवक को इतवारी बाजार में व्यापारी ने पकड़ा और खुद ही थानी पहुँचाया है वहीं घायलों को इलाज के लिए आस्पाताल ले जाया गया है राईपूर रियलवेज स्टेशन पर बड़ा हाथ सा टल गया चलती ट्रेन में छे महीने के बच्चे के साथ महला पत्री पर गिर गई पूर्ण दर्मियान महिला का पैर फशलने से महला और बच्चे दोनों बच्चे नीचे आगिरे और पीएफ की जवान ने ततपरता दिखाते हुए ट्रेन में चेन पोलिंग का ट्रेन को रोका, स्टेशन में यात्रियों की मदद से मा और बच्चे दोनों को सही सलामत बाहर निकाला गया, हाथसे में महिला और बच्चे को मामूली चोटे आई हैं, दोनों को चार के लिए पीच दिया गया है, महिला हाबडा मुंबई ट्रेन से मुंबई जा रही थी राइपुर जिला कलेक्टर डॉक्चर गौरप कुमार सिंग के आदेश पर नगर पाले का निगम की आयोकता अभिनाश मिश्रा के निर्देशा नुसार नगर निगमा शेत्र में अवैद प्लांटिंग के प्रक्रणों पर कारवाही लगाता जारी है जोन आठ के तहट वाड नंबर दो के कोटा में चित्रकूट परिसर के सामने लगभगा चार एकड निजी भूमी पर की जा रही अवैद प्लांटिंग पर रोक लगाई गई है नगर निगम विभाक के मात्यम से राइपूर तहसीलदार को पत्र लिक कर निजी भूमी के वास्तवेक भूमी स्वामियों की जानकारी संबंदित नगर निगम को शीग रुपलब्द करवाने को कहा गया है तहसील कारयाले से जानकारी मिलते ही 36 गड़ा श्रासन के अधनियम के प्रावधानों के अनुसार संबंदत अवैद प्लांटिंग करताओं के विरुद्ध संबंदत पुल स्थाने में फईयार तच करने की आदेश भी दे दिये गए है सर्गुजा जले के ग्राम पंचायद भिटुवा में प्रशासकिया स्विकरती से पहले पुल का नर्माण कर दिया गया और जहां इंजीनियर ठेकेदार की मिली बगत सामने आई लेकिन सरकाक को बिना खर्च किये ही दस लाक रुपई की लागत का पुल मुफ्थ में मिल गया है दर असल सीताप और विकास खंड के ग्राम भिटुवा में दस लाक रुपई की लागत से पुल का नर्माण किया जा रहा था जहां शासकीय नियमों की अंदेखी करते हुए प्रशासकीय स्विक्रती से पहले ही पुल का निर्माण ठेकेदार द्वारा कर दिया गया वरिंग ग्रामीडों ने भी बताया कि इस पुल का निर्माण ठेकेदार द्वारा पूरा कर दिया गया है इदार इस पूरे मामले को लेकर छेत्र विधायक रामकुमार टोपो ने भी कहा कि प्रशासके स्पीकरती के बिना प्रशासके स्पीकरती कारे करना बिल्कुल कलत है इसकी जांच करवाई जाएगी वहीं दूसरी ओर जिला पंचायत CEO ने इस मामले को लेकर कहा कि अगर निर्माड कारे की राश्री जारी नहीं की जाएगी वहीं प्रशासके स्वीकरती के बगएर निर्माड कारे करना पूरी तरीके से अवैद माना जाता है। बजली की सप्लाई आती भी है तो लगातार बजली कट जा रही है और उसके बावजूद बजली विभाग के अधिकारियों से बात की जा रही है तो केवल मौकिक रूप से सिर्फ आश्वासन दिया गया लेकिन आज तक नहीं ट्रांसफार्मर बना और नहीं बजली में कोई स भाग सहेता अन्या अधिकारियों के खिलाफ जम कर नारे बाजी की और यह कहा कि जब तक हम लोगों की समस्याओं को समधान नहीं किया जाता तब तक प्रदर्श्रन जारी रहेगा खबर जार्खंड के लोहर दगा के किसको प्रखंड सी है जहां के अंतरगता बेट हट पंचायत के लोग पचलेक सप्ता से डिबरी युग में जीने को मझपूर है वो दवार को आई तेज आंधी तूपान की वज़ा से बेट हट पंचायत के पतगच्छा भुसाड और लावगई को जोडने वाली आठ विद्दृत पोल गिर गई थी जिसकी वज़ा से गाउं के ग्रामिलों के बीच बजली की समस्याथ पन हो गई इस्थानी ग्रामिलों द्वारा वद्दृत विभाग को लेकित सूचना भी दी गई लेकिन अभी तक इस दिशा में कोई सार्थक पहल नहीं की गई लोग जलापूर्ती योजना के सोलर प्लेट से किसी प्रकार मोबाइल चार्च कर रहे हैं रात में मोबाइल से ही काम चलाया जा रहा है इदर प्रधान मंत्री मोधी की शपत ग्रहन पर लोहर दगा में जैश्री राम समिती सामाजिक संगठन एवं भाचपाईयों ने खुशिया मनाई लोगों ने एक दूसरे को मिठाई बाटी और जम कर आतेशवाजी की निंगनी में महाकाल ग्रुप के सदस्यों द्वारा जम कर आतेशवाजी करते हुए ये कहा गया कि हमारा देश एक विक्सित सुरक्षित है वो मजबूत देश की ओर बढ़ रहा है प्रधान मंत्री मोदी हमारे देश को एक मजबूत राष्ट बना कर दे यही कामना हम सभी करते हैं रांची के मैकलूस की गंज में SIPL की साइट पर हमला कर कंटेनर में आगजनी करने वाले पांच अपराधियों को पुलिस ने गिरफतार किया है इनके पास से पुलिस ने एक पिस्टल एक देसी कट्टा छे ड्राउंड गोली समेत अन सामान बरामत किया SSP चंदन सिंधा ने प्रस कॉंफरेंस कर ये जानकारी दी किरफतार अपराधियों ने पुलिस के समक्ष पिकार किया कि ठेकेदार से 2 लाग की रंगदारी की मांग की गई थी जिसके बाद ठेकेदार द्वारा 20,000 रंगदारी देने की बात तैय हुई थी लेकिन ठेकेदार ने पैसा नहीं दिया जुस से गुस्सा होकर आगजिनी की घटना को अंजाम दिया गया है इस घटना में कई अन्य अपराधि शामिल है वर्ल ट्रेडिशनल शोतोकान कराटे फेडरेशन धनबाद का बेल्ट ग्रेडिंग कलाभवन हीरापुर के परागण में संपन्न हुआ और जिसमें धनबाद जला शोतोकान के 40 कराटे शात्राओं ने भाग लिया जिसमें 28 प्रते भाग्यों को सफल खोशुत किया गया बलाग बल्ट प्राप्त करने वाले इंदरा मुखरजी एवाम विक्रमा दित्य सिंग साथ सालों से कराटे का प्रस्रिक्शन कलाभवन में मुहमध तोराप khान से प्राप्त कर रहें हैं इंद्रा कारमेल स्कूल धनबाद की नौवी की शात्रा हैं और विक्रमा अदित्या डियेवी पब्लक स्कूल कोईला नगर सिक्स के शात्र हैं और इस सब बेल्ट ग्रेडिंग में कला भवन कैंबर्ज स्कूल एवं बर्टांट क्लब के शात्रा उन्हें भाग लिया है टेस्ट में सभी प्रतियोग ग्योतेवाँ के योग्य के अनुसारा पंच किक पंच किक कॉंबिनेशन करांटा कुमिते का टेस्ट लिया गया ब्लक बेल्ट के लिए मुख्य रूप से बसाईदाई करांटा का टेस्ट लिया गया चले इस बुलटिन में अतना ही नमस्कार झाल झाल